पहला प्रश्न है, उड़ीसा राज्य का सबसे बड़ा त्यौहार निम्नलिखित में से कौन सा है? तो उड़ीसा राज्य का सबसे बड़ा जो त्यौहार है यहाँ पर दोस्तों रथ यात्रा है। रथ यात्रा की बात करें दोस्तों तो यह पूरी उड़ीसा में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है। इसमें कृष्ण भगवान, बहन सुभद्रा और बड़े भाई बलराम की जो है रथ यात्रा निकाली जाती है। ठीक है दोस्तों, तो उड़ीसा का जो सर्वप्रमुख पर्व त्यौहार है रथ यात्रा है, जो कि पूरी उड़ीसा में बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला जो प्रश्न है, असम के महान वैष्णव संत, असम के महान वैष्णव संत और सुधारक महापुरुष शंकरदेव ने पंद्रहवीं शताब्दी में निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली की शुरुआत की थी? तो ये सस्त्रिया नृत्य शैली की शुरुआत की थी। असम का जो लोक नृत्य है दोस्तों, शास्त्र लोक नृत्य है, सस्त्रिया है, सत्रिया है। ठीक है दोस्तों, सत्रिया की बात करें दोस्तों तो सस्त्रिया 2000 ईस्वी में शास्त्र नृत्य घोषित हुआ है। 2000 ईस्वी में, 2000 ईस्वी में शास्त्र नृत्य घोषित हुआ है सस्त्रिया, जो कि असम का शास्त्रीय नृत्य है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर और बात करें कथक। कथक जो है कथक केरल का है, मोहिनीअट्टम आंध्र प्रदेश का है, ओडिसी उड़ीसा का है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। तीसरा जो प्रश्न है, डिजिटल लेन देन के संदर्भ में एमडीआर क्या है? तो डिजिटल लेन देन के संदर्भ में एमडीआर जो है दोस्तों मर्चेंट डिस्काउंट रेट है। एमडीआर का फुल फॉर्म होता है मर्चेंट डिस्काउंट रेट है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रशांत महासागर में स्थित नहीं है? तो प्रशांत महासागर में कौन सा नहीं है? तो बरमूडा त्रिकोण जो है प्रशांत महासागर में स्थित नहीं है। वहीं मारियाना ट्रेंच प्रशांत महासागर में है, डेविल सी प्रशांत महासागर में है, फिलीपीन ट्रेंच प्रशांत महासागर में है। चलते हैं पांचवें नंबर प्रश्न की ओर। पांचवा नंबर जो प्रश्न है, नदी डैश को बिहार का शौक कहते हैं। तो बिहार का शौक जो है कोसी नदी को बिहार का शौक कहते हैं दोस्तों। मार्ग बदलती है जो बाढ़ का कारण भी बनता है। तो यहाँ जो पांच का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा दोस्तों, नदी यानी कि कोसी को बिहार का शौक कहते हैं क्योंकि यह मार्ग बदलती है और बाढ़ का कारण भी बनती है। बात करें दोस्तों कोसी नदी की लंबाई, तो कोसी नदी की लंबाई 470 किलोमीटर है। कोसी नदी की लंबाई 470 किलोमीटर है और यह नेपाल से निकलकर बिहार होते हुए गंगा में मिल जाती है। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला जो प्रश्न है छठा नंबर प्रश्न को देख लेते हैं। Basilica, basilica of Bom Jesus dash नदी के तट पर स्थित है। तो ये छठा का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों, ये छठा का जो आंसर होना चाहिए गोवा होना चाहिए दोस्तों। तो छठा का जो आंसर है गोवा हो जाएगा। गोवा मांडवी नदी के किनारे है। गोवा किस नदी के किनारे है? मांडवी नदी के किनारे है। और गोवा का जो सर्वप्रमुख बंदरगाह है मरमगाओ बंदरगाह, जो कि गोवा में है दोस्तों। बात करें सातवें नंबर प्रश्न की, सातवां नंबर जो प्रश्न है, महात्मा बुद्ध के समकालीन कौन थे? तो महात्मा बुद्ध के जो समकालीन थे दोस्तों बिंबिसार भी थे, अजातशत्रु भी थे। बिंबिसार भी थे, अजातशत्रु भी थे, यानी कि एक और दो दोनों सही हो जाएंगे। महात्मा बुद्ध के समकालीन बिंबिसार अजातशत्रु थे। यह सब हर्यक वंश के संस्थापक थे। हर्यक वंश के जो थे शासक थे बिंबिसार, अजातशत्रु, उदयन। हर्यक वंश के संस्थापक बिंबिसार हैं दोस्तों। हर्यक वंश से एक स्पेशली वीडियो बना दिया गया है, आपको masterjiinfo चैनल पर मिल जाएगा, तो जरूर से आप देख लें। चलते हैं।
एट नंबर प्रश्न की ओर। आठवां नंबर जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी फूल जाती है, गीली होने पर चिपचिपी हो जाती है और सूखने पर सिकुड़ जाती है? तो आठ का जो है यहाँ सही आंसर होने वाला काली मिट्टी। काली मिट्टी को और किस नाम से जाना जाता है? तो काली कपासी मिट्टी। काली मिट्टी कपास के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण मिट्टी है, ये भी हमें याद रखना है। लेटराइट मिट्टी चाय के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है दोस्तों। भारत के सर्वाधिक भाव भाग में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। नाइन नंबर प्रश्न की बात करें, निम्नलिखित में से किस राज्य समूह में जनसंख्या वृद्धि की कम दर पिछले दशक में 20 प्रतिशत से अधिक नहीं है? तो नौ का जो यहाँ सही आंसर होने वाला है, होने वाला है कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल। कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल हो जाएगा दोस्तों। चलते हैं दसवें नंबर प्रश्न की ओर। दसवां नंबर जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे कर्नाटक संगीत के पितामह के नाम से जाना जाता है? तो कर्नाटक संगीत के जो पितामह कहे जाते हैं दोस्तों कृष्णदेव राय को। कर्नाटक संगीत के पितामह कहे जाते हैं कृष्णदेव राय को, ठीक है। तो सॉरी दोस्तों, कर्नाटक संगीत के जो जनक कहे जाते हैं वो पुरंदर दास को कहे जाते हैं। कौन? पुरंदर दास। तो दस का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। चलते हैं, कृष्णदेव राय जो थे कर्नाटक से ही थे, जो कि ये विजयनगर साम्राज्य के शासकों में से सबसे प्रसिद्ध शासक थे, ठीक है दोस्तों। ग्यारहवें नंबर प्रश्न की बात करें, नीति आयोग का गठन किस वर्ष हुआ था? तो नीति आयोग का जो गठन हुआ एक जनवरी 2015 को। नीति आयोग का गठन एक जनवरी 2015 को हुआ योजना आयोग के स्थान पर। नीति का फुल फॉर्म भी कई बार पूछ लिया जाता है, national institution for transforming India. इसे जो है सरकार का थिंक टैंक भी कहा जाता है, सरकार का थिंक टैंक नीति आयोग को कहा जाता है। चलते हैं बारहवें नंबर प्रश्न की ओर। शेरशाह सूरी ने हुमायूं को किस युद्ध में हराया था? तो शेरशाह सूरी ने हुमायूं को हराया जो था दोस्तों, ये सर्वप्रथम हराया था कन्नौज के युद्ध में। सर्वप्रथम जो हराया था दोस्तों वह कब, किस वर्ष हराया था, ये भी प्रश्न पूछा जाता है। तो सर्वप्रथम जो हराने की बात आए दोस्तों, तो यहाँ देखते हैं शेरशाह सूरी ने हुमायूं को हराया, तो ये हो जाएगा चौसा की लड़ाई में और कन्नौज की लड़ाई में। चौसा की लड़ाई में और कन्नौज की लड़ाई में लड़ा जो है हुम, हुमायूं हार गया था और शेरशाह सूरी जीत गया था दोस्तों। ये 26 जून पंद्रह को हुआ था। 26 जून पंद्रह को चौसा की लड़ाई हुई। वहीं कन्नौज की लड़ाई की बात करें तो 1540 में कन्नौज जो हुआ 1540 में हुआ और चौसा की बात करें तो पंद्रह में हुआ। पंद्रह में कन चौसा का युद्ध हुआ, कन्नौज 1540 में हुआ। दोनों में शेरशाह सूरी ने जीता। अंत में कन्नौज की जो लड़ाई शेरशाह सूरी ने जीता, आगरा और दिल्ली पर शासन अपना स्थापित कर लिया। तो ये सब विश्लेषण थे। तेरहवें नंबर प्रश्न की बात करें, भारत के निम्नलिखित में से किस पड़ोसी देश की मुद्रा टका है? तो टका की बांग्लादेश की मुद्रा टका है, बांग्लादेश की, की राजधानी ढाका है और मुद्रा क्या है? टका है। तो इसका आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। म्यांमार की मुद्रा क्या है? तो म्यांमार की मुद्रा क्या है। चीन की मुद्रा क्या है? तो चीन की मुद्रा रेनमिनबी है। श्रीलंका की मुद्रा क्या है? तो श्रीलंकाई रुपया है। चलते हैं चौदहवें नंबर प्रश्न की ओर। चौदहवां नंबर जो प्रश्न है, संसद के शून्यकाल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? यहाँ गलत कथन को चुनना है। तो संसद के जो शून्यकाल होते हैं दोस्तों उसके बारे में देखना है ये प्रश्न को। तो संसद के शून्यकाल के बारे में कौन सा कथन गलत है? तो ये इसका आंसर हो जाएगा फोर। यह संसद के प्रश्नकाल का सत्र होता है, तो ये गलत हो जाएगा दोस्तों।
इसका जो गलत कथन है वो चुनना था, तो ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा। सही जो है संसद के शून्यकाल बारे यह एक भारतीय नवाचार है। यह प्रश्नकाल के संसद में बिना किसी पूर्व सूचना से उठाया जा सकता है। यह प्रक्रिया नियमों से उल्लेखित नहीं है। चौदह का और विश्लेषण की बात करें दोस्तों तो यह दोपहर बारह बजे से शुरू होता है, यानी प्रश्न शून्यकाल जो है दोपहर बारह बजे से शुरू होता है और इस पर महत्वपूर्ण मुद्दों को उठाया जाता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। पंद्रहवें नंबर प्रश्न की बात करें, निम्नलिखित में से किस मामले में भारतीय संविधान की मूल संरचना का सिद्धांत निर्धारण किया गया है? निम्नलिखित में से किस मामले ने भारतीय संविधान की मूल संरचना का सिद्धांत निर्धारित किया है? तो पंद्रह का यहाँ जो आंसर होने वाला है option number four, Kesavananda Bharati case. Kesavananda Bharati case में कहा गया कि दोस्तों संविधान के मूल ढांचा में कोई परिवर्तन नहीं किया जाएगा, बल्कि उसमें संशोधन किया जा सकता है, लेकिन मूल ढांचा में कोई परिवर्तन नहीं किया जाएगा। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। सोलहवां नंबर प्रश्न की बात करें, बिहार का तेरहवां नगर निगम शहर कौन सा है? तो बिहार का तेरहवां नगर निगम शहर जो है दोस्तों सीतामढ़ी है। चलते हैं सत्रहवें नंबर प्रश्न की ओर। किस वर्ष ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल का दीवान नियुक्त किया गया? तो बंगाल का जो दीवान नियुक्त किया गया दोस्तों तो यह कब किया गया? तो सत्रह सौ पैंसठ में। कब किया गया? सत्रह सौ पैंसठ में। बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को शाह आलम द्वितीय शाह आलम द्वितीय और अंग्रेजों के बीच जो संधि हुई दोस्तों, इलाहाबाद की संधि, उसमें बंगाल के आ, का जो दीवानी जो है ईस्ट इंडिया कंपनी को सौंप दिया गया और बंगाल का टैक्स वसूलने का भी अधिकार ईस्ट इंडिया कंपनी के पास हो गया। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न में। अठारहवें नंबर प्रश्न की बात करें, दिल्ली सल्तनत की एकमात्र सामग्री ने इस अवधि के दौरान शासन किया था। तो दिल्ली की सामग्री यानी कि जो रानी थी दोस्तों, मतलब एक महाराजा के तौर पर जो शासन की थी वह कौन थी? तो रजिया सुल्तान थी। और रजिया सुल्तान का यहाँ पर शासनकाल क्या है? तो बारह सौ छत्तीस से चालीस, बारह सौ छत्तीस से चालीस जो है रजिया सुल्तान भार, भारत की, भारत की पहली महिला, भारत की पहली महिला जो थी राजा थी। ठीक है दोस्तों, इस तरह से हम लोग याद रख सकते हैं। चलते हैं दोस्तों, बारह सौ छत्तीस से चालीस रजिया सुल्तान का शासनकाल था, पहला महिला सुल्तान रजिया सुल्तान थे। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की। उन्नीसवां नंबर प्रश्न की बात करें, रॉबर्ट हुक को डैश की खोज के लिए जाना जाता है। रॉबर्ट हुक को कोशिकाओं की खोज के लिए जाना जाता है। रॉबर्ट हुक कोशिकाओं की खोज के लिए रॉबर्ट हुक को जाना जाता है। इन्होंने सर्वप्रथम सूक्ष्मदर्शी लेंस के द्वारा कोशिका की खोज की। कब की? तो सोलह सौ पैंसठ में। कब की दोस्तों? तो सोलह सौ पैंसठ में खोजी। चलते हैं बीसवें नंबर प्रश्न की ओर। बीसवां नंबर जो प्रश्न है, भारत के निम्नलिखित स्वतंत्रता सेनानियों में से किसने अपने भाषण में कहा था कि राष्ट्रीय राष्ट्रीय शिक्षा का लक्ष्य छात्रों में राष्ट्रीयता की भावना जागृत करना है? तो ये जो कहा था दोस्तों, ये अरविंद घोष ने कहा था। किसने कहा था दोस्तों? तो ये जो कहा था अरविंद घोष ने कहा था। किसने कहा था? अरविंद घोष ने कहा था स्टेटमेंट। चलते हैं बीस इक्कीसवें नंबर प्रश्न की ओर। बंगाल विभाजन के बाद कांग्रेस डैश वर्ष में विभाजित हो गई और डैश वर्ष में फिर एकजुट हो गई। तो बंगाल विभाजन के बाद उन्नीस सौ सात में विभाजित हो गई थी, उन्नीस सौ सात में विभाजित हो गई थी और फिर जो है कब? तो 1907 में सूरत फूट में जो रास बिहारी बोस ने अध्यक्षता की थी, उसमें जो है कांग्रेस दो भागों में विभाजित हो गई थी। फिर लखनऊ अधिवेशन 1916 में हुआ। ठीक है दोस्तों, लखनऊ अधिवेशन यहाँ जो होगा ऑप्शन 16 हो जाएगा, 1916। लखनऊ अधिवेशन 1916 में हुआ, जो कि एनी बेसेंट के प्रयास से गरम दल नरम दल दोनों एक स्थान पर आए और जो है कांग्रेस में एकजुटता हो गई। तो 1907 में विभाजन हो गया, 1916 में फिर एकजुट हो गए। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा। चलते हैं बाईसवें नंबर प्रश्न की ओर। महास्नानागार ग्रेट बाथ निम्नलिखित में से किस स्थान पर है? तो महास्नानागार मोहनजोदड़ो में है। मोहनजोदड़ो की जो है मोहनजोदड़ो हड़प्पाकालीन सबसे बड़ा स्थल था। मोहनजोदड़ो जो है दोस्तों हड़प्पाकालीन सबसे बड़ा स्थल था। मृतकों का टीला भी कहा जाता है और सबसे बड़ा स्नानागार और सबसे बड़ा अन्नागार मोहनजोदड़ो से प्राप्त होता है। मोहनजोदड़ो की बात करें तो यह सिंधु नदी के किनारे है। मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे? सिंधु नदी के किनारे पाकिस्तान के लरकाना जिले में पड़ता है। चलते हैं तेईसवें नंबर प्रश्न की ओर। इकहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम के माध्यम से भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में निम्नलिखित में से कौन सी भाषा नहीं है? तो इकहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ जो, जो हुआ था उसमें टोटल जो दोस्तों भाषा है वर्तमान में भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख है। बाईस भाषाओं में पूछ रहा है कि कौन सा भाषा इसमें नहीं है, तो इसका जो है सिंधी भाषा इसमें नहीं है। जो इकहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था उन्नीस सौ बिरानवे, इकहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बिरानवे द्वारा नेपाली मणिपुरी कोंकणी जोड़ा गया था, यानी कि नमक जोड़ा गया था। नौ मो को नमक याद रखेंगे, नमक, नौ से नेपाली, मो से मणिपुरी, को से कोंकणी। सिंधी पहले ही जुड़ गया है दोस्तों। सिंधी की बात करें तो इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ द्वारा सिंधी को जोड़ा गया था। यहाँ क्वेश्चन जो कह रहा है इकहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा किस भाषा को नहीं जोड़ा गया था? सिंधी को। सिंधी को इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ द्वारा जोड़ा गया था। फिर इकहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बिरानवे द्वारा नमक जोड़ा गया, यानी कि नेपाली मणिपुरी कोंकणी को जोड़ा गया। फिर आया बेरानवा संविधान संशोधन 2003 द्वारा क्या जोड़ा गया? मैथिली, डोगरी, संथाली, बोडो। तो ये चार भाषा फिर जोड़ा गया। टोटल जो अभी एक भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है। चलते हैं चौबीसवें नंबर प्रश्न की ओर। चौबीसवां नंबर जो प्रश्न है, बिहार का सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला कौन सा है? तो बिहार का सर्वाधिक जनघनत्व वाला जो जिला है दोस्तों वह कौन हो जाएगा? शिवहर। जनघनत्व वाला जिला शिवहर। बिहार का सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला शिवहर हो जाएगा दोस्तों। ये जो है सर्वाधिक शिवहर हो जाएगा। न्यूनतम पूछे तो कैमूर हो जाएगा। न्यूनतम कौन हो जाएगा? सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला बिहार का तो कैमूर हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। पच्चीसवें नंबर प्रश्न की बात करें, निम्नलिखित में से किस देश में क्रिकेट विश्व कप 2023 आयोजित होगा? तो क्रिकेट विश्व कप 2023 जो आयोजित होगा भारत में होगा। यहाँ जो ये क्रिकेट मैच, जो विश्व क्रिकेट मैच ऐसा है दोस्तों कि सभी मैच जो है ये भारत में ही आयोजित होंगे और यह तेरहवां विश्व कप होगा जो कि 2023 में होगा और यह भारत में होगा, तो ये हमें याद रखना है। चलते हैं छब्बीसवें नंबर प्रश्न की ओर। छब्बीसवां नंबर जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पीली क्रांति से संबंधित है? पीली क्रांति से संबंधित जो क्रांति है दोस्तों तो ये कौन हो जाएगा? पीली क्रांति तिलहन उत्पादन। पीली क्रांति तिलहन उत्पादन यानी कि तेल, तेल का उत्पादन पीली क्रांति से संबंधित है। वहीं मत्स्य उत्पादन के क्षेत्र में जो जाना जाता है, मत्स्य उत्पादन जो है नीली क्रांति, मत्स्य उत्पादन नीली क्रांति। वहीं अनाज उत्पादन के लिए जो है हरित क्रांति उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ में स्टार्ट की गई थी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। इसमें और दो ऑप्शन होगा दोस्तों। दूध उत्पादन जो है, दूध उत्पादन क्या किससे संबंधित? श्वेत क्रांति दूध उत्पादन से संबंधित है। सत्ताईसवें नंबर प्रश्न की बात करें दोस्तों, न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारण है। तो न्यूनतम समर्थन मूल्य का जो निर्धारण करता है कृषि लागत और मूल्य आयोग द्वारा किया जाता है। चलते हैं अट्ठाईसवें नंबर प्रश्न की ओर। अट्ठाईसवां नंबर प्रश्न है, इनमें से कौन चंपारण आंदोलन से संबंधित नहीं है? तो चंपारण आंदोलन से संबंधित इसमें कौन नहीं है? तो ये कौन हो जाएगा? जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित है, जबकि यह चंपारण सत्याग्रह आंदोलन से संबंधित नहीं थे। और सभी राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिंह, जेबी कृपलानी, महात्मा गांधी, ये सब चंपारण आंदोलन से संबंधित थे। राजकुमार शुक्ल, राजकुमार शुक्ल ऐसे व्यक्ति थे दोस्तों जो जिससे जो जो अगर नहीं रहते चंपारण आंदोलन नहीं होता, क्योंकि राजकुमार शुक्ल ही वो व्यक्ति थे जो महात्मा गांधी को निमंत्रण पर चंपारण बुलाए थे और यहाँ की दुर्दशा से उन्हें व्यक्तिगत करवाए थे। ठीक है दोस्तों, चलते हैं उनतीसवें नंबर प्रश्न की ओर। उनतीसवां नंबर जो प्रश्न है, एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? तो एक रुपए के नोट पर जो है भारत के वित्त सचिव के हस्ताक्षर होते हैं। एक रुपए के नोट पर भारत के वित्त सचिव के हस्ताक्षर होते हैं। वहीं एक रुपए से अधिक के सारे नोट पर रिजर्व बैंक के गवर्नर के हस्ताक्षर होते हैं। चलते हैं तीसवें नंबर प्रश्न की ओर। रेगिस्तान का जहाज किसे कहते हैं? तो रेगिस्तान का जहाज जो कहते हैं दोस्तों ऊँट को कहते हैं, क्योंकि ऊँट कई दिनों तक बिना पानी के बहुत मीलों चल सकता है। तो रेगिस्तान का जहाज किसे कहते हैं? तो ऊँट को कहा जाता है। चलते हैं इकतीसवें नंबर प्रश्न की ओर। इकतीसवां नंबर जो प्रश्न है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में योगदान के लिए दिया जाता है? तो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार फिल्म क्षेत्र के लिए दिया जाता है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। चलते हैं बत्तीसवें नंबर प्रश्न की ओर। संसद में गुजरात राज्य की कितनी सीटें आवंटित हैं? संसद में गुजरात राज्य की कितने सीटें आवंटित हैं, ये प्रश्न पूछा जा रहा है। तो टोटल अगर लोकसभा की बात करें तो पाँच सौ बावन सीटें हैं दोस्तों। लोकसभा में टोटल पाँच सौ बावन सीटें हैं, लेकिन वर्तमान में चुनाव जो होते हैं पाँच सौ बयालीस पर होते हैं। और जो बत्तीस का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों तो छब्बीस हो जाएगा। गुजरात में जो संसद की सीटें हैं छब्बीस हैं, लोकसभा की सीटें छब्बीस हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तैंतीसवां नंबर प्रश्न की बात करें दोस्तों, आज़ाद हिंद फौज किसके नेतृत्व में लड़ी गई थी? आज़ाद हिंद फौज जो है किसके नेतृत्व में लड़ी गई थी? सुभाष चंद्र बोस। आज़ाद हिंद फौज किसके नेतृत्व में लड़ी गई थी? सुभाष चंद्र बोस के द्वारा लड़ी गई थी। चलते हैं चौंतीसवें नंबर प्रश्न की ओर। भारतीय राष्ट्र कांग्रेस की स्थापना हुई थी, तो भारतीय राष्ट्र कांग्रेस की जो स्थापना हुई थी कब हुई थी भारतीय राष्ट्र कांग्रेस की स्थापना, ये प्रश्न पूछा जा रहा है दोस्तों। तो ये गोकुल दास तेजपाल संस्कृत विश्वविद्यालय में 28 दिसंबर 1885 को ए ओ ह्यूम द्वारा भारतीय राष्ट्र कांग्रेस की स्थापना हुई थी। 28 दिसंबर 1885 को ए ओ ह्यूम द्वारा गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विश्वविद्यालय में स्थापना हुई थी और इसके जो पहले अध्यक्ष थे व्योमकेश चंद्र बनर्जी थे। इसके पहले अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? व्योमकेश चंद्र बनर्जी थे, ये भी याद रखना है। चलते हैं पैंतीसवें नंबर प्रश्न की ओर। संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय स्थित है, तो संयुक्त राष्ट्र का जो मुख्यालय स्थित है दोस्तों ये कहाँ हो जाएगा? न्यूयॉर्क में। संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय न्यूयॉर्क में स्थित है। इसकी स्थापना की बात करें तो चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को संयुक्त राष्ट्र यूएनओ की स्थापना होती है दोस्तों। टोटल पचास देशों के हस्ताक्षर के बाद संयुक्त राष्ट्र संघ का जो है स्थापना होता है और इसका मुख्यालय की बात करें तो न्यूयॉर्क में है।
चलते हैं छत्तीसवें नंबर प्रश्न की ओर। छत्तीसवां नंबर जो प्रश्न है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस जो मनाया जाता है पाँच जून को मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून को मनाया जाता है। पाँच जून उन्नीस सौ चौहत्तर को पहली बार विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया। पाँच जून उन्नीस सौ चौहत्तर, पाँच जून उन्नीस सौ उन्नीस सौ चौहत्तर को पहली बार पर्यावरण दिवस मनाया गया और उसके बाद पाँच जून से हर वर्ष पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। चलते हैं सैंतीसवें नंबर प्रश्न की ओर। भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून के प्रभाव की सामान्य दिशा निम्नलिखित में से क्या है? तो ग्रीष्मकालीन जो है मानसून उसकी सामान्य दिशा क्या है? तो ये दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व इसकी दिशा है। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया जाता है? तो भारत में राष्ट्रीय आय की गणना जो की जाती है वह की जाती है केंद्र संगठन यानी कि सी एस ओ द्वारा। केंद्र संख्या के संगठन सी एस ओ के द्वारा भारत में राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है। उनचालीसवें नंबर प्रश्न देखते हैं, त्रिपिटक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? त्रिपिटक जो संबंधित है बौद्ध धर्मों से संबंधित है। त्रिपिटक में तीन पिटक आते हैं, तीन पुस्तक आते हैं, एक है विनय पिटक, एक है सुत्त पिटक और एक अभिधम्म पिटक। तीन पिटकों को मिलाकर त्रिपिटक कहा जाता है और यह बौद्ध धर्म से संबंधित है। चलते हैं चालीसवें नंबर प्रश्न की ओर। मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। तो मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर को मनाया जाता है। मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर को मनाया जाता है। सर्वप्रथम मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस, दस दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को सर्वप्रथम मानवाधिकार दिवस मनाया गया था। उसी वर्ष से प्रत्येक 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। चलते हैं इकतालीसवें नंबर प्रश्न की ओर। इकतालीसवां नंबर जो प्रश्न है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को मनाया जाता है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को मनाया जाता है और यह जो स्टार्ट हुआ 2011 से स्टार्ट हुआ, 2011 से स्टार्ट हुआ, उसके बाद प्रत्येक 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो यह भी फैक्ट हमें याद रखना है। बयालीसवें नंबर प्रश्न की बात करें, भारत में पंचायती राज की त्रिस्तरीय व्यवस्था का अनुमोदन किस समिति के सिफारिश हुआ? तो बलवंत राय मेहता समिति। बलवंत राय मेहता समिति द्वारा पंचायत में त्रिस्तरीय पंचायती राज समिति का स्टार्ट किया गया। तो, तो बलवंत राय मेहता समिति त्रिस्तरीय, अशोक मेहता समिति दो स्तरीय और उसके बाद जे बी के राव समिति चतुर्थ स्तरीय। बात करें त्रिस्तर में कौन कौन से आते हैं दोस्तों, त्रिस्तर में ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद। बलवंत राय मेहता समिति ने उन्नीस सौ सत्तावन में एक रिपोर्ट पेशकश की, इसमें पंचायत को तीन स्तर में बांटा गया, जिसमें पहला ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद है। वर्तमान में पंचायती राज व्यवस्था इसी नियम पर आधारित है। चलते हैं तैंतालीसवें नंबर प्रश्न की ओर। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द का संशोधन कब किया गया? तो बयालीसवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा, बयालीसवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा समाजवादी पंथ निरपेक्ष राष्ट्र की अखंडता शब्द संविधान में, संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया। अगर एक और प्रश्न पूछे दोस्तों कि प्रस्तावना में अभी तक कितनी बार संशोधन किया गया है, तो प्रस्तावना में अभी तक एक ही बार संशोधन किया गया है, बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर। ठीक है दोस्तों, बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर को लघु संविधान संशोधन भी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
वीडियो अच्छा लगे तो masterjiinfo को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि बिहार सचिवालय संबंधित बहुत सारे प्रैक्टिस सेट आपको यहाँ पर उपलब्ध कराए गए हैं। निम्नलिखित में से कौन सी सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित स्थल नहीं है? तो सिंधु घाटी सभ्यता से जो संबंधित स्थल नहीं है उसके बारे में पूछ रहा है दोस्तों। तो ये कालीबंगा है ही, रोपर है ही, लोथल है ही, लेकिन यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा दोस्तों ये आंसर पाटलिपुत्र हो जाएगा। क्या हो जाएगा आंसर? पाटलिपुत्र, जो कि पटना शहर का नाम है। पाटलिपुत्र किसका नाम है? तो पटना शहर का नाम है। चलते हैं पैंतालीसवें नंबर प्रश्न की ओर। पैंतालीसवां नंबर प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में चुनाव का उल्लेख किया गया है? तो चुनाव का जो यहाँ उल्लेख किया गया है दोस्तों, चुनाव के उल्लेख के बारे में पूछ रहा है, तो ये अनुच्छेद 324 में हो जाएगा। चुनाव आयोग का उल्लेख भारतीय संविधान में 324, आर्टिकल 324 के तहत है। ठीक है, चलते हैं छियालीसवें नंबर प्रश्न की ओर। छियालीसवां नंबर जो प्रश्न है, बिहार में तीन सर्वाधिक प्रति व्यक्ति बिजली उपभोग वाले जिलों का सही क्रम क्या है? तो ये सब अटपटा क्वेश्चन है दोस्तों, ये सब प्रश्न नहीं पूछना चाहिए। तो जो छियालीस का आंसर हो जाएगा पटना, गया और नालंदा। सर्वाधिक जो होगा पटना में होगा, गया में होगा, उसके बाद नालंदा में होगा। चलते हैं छियालीसवें नंबर प्रश्न की ओर। छियालीसवां सैंतालीसवां नंबर प्रश्न की बात करें, डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक, the discovery of India पुस्तक के लेखक जवाहरलाल नेहरू है। डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक है जो जवाहरलाल नेहरू ने एक जेल में बैठकर लिखी थी, उस जेल का नाम था अहमदनगर जेल। अहमदनगर जेल में लिखी गई पुस्तक थी डिस्कवरी ऑफ इंडिया। इसमें जो है भारत के सांस्कृतिक और, और सब भारत के ही बारे में चर्चा है दोस्तों डिस्कवरी ऑफ इंडिया में, और इसके लेखक महात्मा ये जवाहरलाल नेहरू हैं। महात्मा गांधी के जो पुस्तक है my experiment with truth Mahatma Gandhi की आत्मकथा है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला जो प्रश्न है उसको देख लेते हैं। अड़तालीसवां नंबर प्रश्न है, वह स्थल जहां हर्षवर्धन ने बौद्ध महासम्मेलन का आयोजन किया था, तो वह कौन सा स्थल हो जाएगा? प्रयागराज, जो वर्तमान में अभी भी प्रयागराज के नाम से ही जाना जाता है। हर्षवर्धन ने वहां पर महाबौद्ध सम्मेलन प्रारंभ किया था। चलते हैं उनचासवें नंबर प्रश्न की ओर। चिल्का झील स्थित है। चिल्का झील कहाँ स्थित है? चिल्का झील उड़ीसा में स्थित है। चिल्का झील उड़ीसा में है। चिल्का झील उड़ीसा में है, जो कि भारत के सबसे बड़े खारे पानी की झील है। परसेंटेज की दृष्टि से बोले कि सर्वाधिक जो है नमकीन झील कौन सी है, तो ये कौन सी हो जाएगी? सांभर झील राजस्थान। ठीक है दोस्तों, और सबसे बड़ी मीठे पानी की झील वुलर झील जम्मू कश्मीर हो जाएगी भारत की। इक्यानवे पचासवें नंबर प्रश्न की बात करें, अंतरिक्ष में भेजा गया भारत का पहला उपग्रह कौन था? तो अंतरिक्ष में भेजा गया भारत का पहला उपग्रह आर्यभट्ट था। अंतरिक्ष में भेजा गया भारत का पहला उपग्रह आर्यभट्ट था, जो कि इसरो द्वारा निर्माण किया गया था 19 अप्रैल 1975। जी हाँ दोस्तों, 19 अप्रैल का डेट था, 19 अप्रैल 1975 को यह भेजा गया था कॉस्मोस थ्री एम द्वारा, कॉस्मोस थ्री एम द्वारा प्रक्षेपास्त्र किया गया था। ठीक है दोस्तों, तो ये भी हमें याद रखना है। चलते हैं इक्यानवे नंबर प्रश्न की ओर। इक्यावनवा नंबर प्रश्न की बात करें, यहाँ से सामान्य विज्ञान के प्रश्न स्टार्ट होते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो masterjiinfo को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बिहार सचिवालय संबंधित बहुत सारे प्रैक्टिस सेट आपको यहाँ पर करवा दिए गए हैं। एक अवतल दर्पण की वक्रता केंद्र पर रखे वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? तो एक अवतल दर्पण पर रखे वक्रता केंद्र पर प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? तो ये कहाँ बनेगा? वक्रता केंद्र पर ही बनेगा। वक्रता केंद्र पर अगर वस्तु को रखा जाए तो वक्रता केंद्र पर ही बनेगा। ये डायग्राम बना के आपको एक बार वीडियो बना देंगे दोस्तों, ठीक है। चलते हैं बावनवें नंबर प्रश्न की ओर। बावनवां नंबर जो प्रश्न है, एक सांवली त्वचा के व्यक्ति एक गोरी त्वचा के व्यक्ति की तुलना में क्या होता है? तो एक सांवली त्वचा का जो व्यक्ति होता है एक गोरी त्वचा के व्यक्ति की तुलना में अधिक गर्मी तथा कम सर्दी अनुभव करता है। यानी कि जो थोड़ा सा सांवला होगा, थोड़ा सा काला होगा दोस्तों, वह अधिक गर्मी को ऑब्जर्व करेगा और कम सर्दी को ऑब्जर्व करेगा। तो ऑप्शन नंबर बावन का जो होगा तीन हो जाएगा। चलते हैं तिरपनवें नंबर प्रश्न की ओर। पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? तो पॉजिट्रॉन की जो खोज की थी दोस्तों एंडरसन ने की थी। पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? एंडरसन ने की थी। इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने की, उसके बाद प्रोटॉन की खोज जेम्स चैडविक ने की और न्यूट्रॉन्स की खोज न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने की थी, इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने, प्रोटॉन्स की खोज गोल्डस्टीन, प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन ने की, इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने की और न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने की। यहाँ पॉजिट्रॉन पूछ रहा है तो एंडरसन हो जाएगा। चलते हैं चौवनवें नंबर प्रश्न की ओर। चौवनवा नंबर जो प्रश्न है, दूरदृष्टि निवारण के लिए काम में लेते हैं। तो दूरदृष्टि के निवारण में काम में लेते हैं उत्तल लेंस का। यहाँ दो वर्ड का नाम है तो यहाँ तीन वर्ड वाला लेंस ले लेंगे। अगर निकट रहता तो निकट में तीन शब्द है तो अवतल लेंस ले लेंगे। तो चौवन का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। चलते हैं पचपनवें नंबर प्रश्न की ओर। ट्रांसफार्मर क्या करता है? ट्रांसफार्मर का जो कार्य है दोस्तों वह क्या है ये पूछ रहा है। तो ये है एसी वोल्टता को घटाने और बढ़ाने का कार्य करता है। अल्टरनेटिव करंट को बढ़ाने और घटाने का कार्य ट्रांसफार्मर का कार्य है दोस्तों। चलते हैं छप्पनवें नंबर प्रश्न की ओर। बैटरी में कौन सी धारा होती है? तो बैटरी में जो धारा होती है यह कौन सी होती है? तो यह डीसी धारा होती है, डायरेक्ट करंट होते होता है दोस्तों। बात करें अगले प्रश्न की, संतावनवां नंबर प्रश्न है, तीन एम्पियर की धारा होती है। तीन एम्पियर की धारा क्या होती है? तो three C S inverse, three C S inverse धारा होती है। चलते हैं अंठानवे नंबर प्रश्न की, तारों के टिमटिमाने की आशंका का कारण होता है। तो तारों की जो, जो टिमटिमाने का कारण होता है दोस्तों तो ये अपवर्तन हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? अपवर्तन होना चाहिए। तो 58 का पहले ऑप्शन देख लेते हैं। 58 का जो ऑप्शन है दोस्तों ये हो जाएगा वातावरणीय अपवर्तन। जी हाँ दोस्तों, अपवर्तन यहाँ लिखा हुआ है, देख सकते हैं, तो अपवर्तन हो जाएगा। तारों का टिमटिमाना अपवर्तन का उदाहरण है। उनसठवें नंबर प्रश्न की और चलते हैं दोस्तों, थोड़ा धुंधला आ गया है तो इसको छोड़ देते हैं। साठवें नंबर प्रश्न को भी छोड़ देते हैं दोस्तों। इकसठवां नंबर प्रश्न को देखते हैं कि किस तापमान पर ध्वनि का वेग 332 मीटर प्रति सेकंड होगा। तो यह जीरो डिग्री सेल्सियस पर, जीरो डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि का वेग 332 मीटर पर सेकेंड होगा। जीरो डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि का ये वेग 332 मीटर पर सेकेंड होगा। बासठवें नंबर प्रश्न की बात करें, सेकेंड पेंडुलम का आवर्तकाल होता है। सेकेंड पेंडुलम का आवर्तकाल कितना होता है ये प्रश्न पूछा जा रहा है, तो ये दो सेकंड का होता है। पेंडुलम का जो आवर्तकाल होता है दोस्तों दो सेकंड का आवर्तकाल होता है। तिरसठवें नंबर प्रश्न की बात करें, पारे तथा कांच के बीच का स्पर्श कोण कितना होता है? तो पारे तथा कांच के स्पर्श कोण के बीच का कोण जो होता है दोस्तों ये 45 डिग्री होता है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। चौसठवां नंबर प्रश्न की बात करें, एक बार बराबर कितना होता है? तो एक बार बराबर जो होता है दोस्तों वह होता है दस पावर पाँच पास्कल। एक बार बराबर कितना होता है? दस पावर पाँच पास्कल होता है। चलते हैं पैंसठवें नंबर प्रश्न की ओर। पैंसठवां नंबर जो प्रश्न है, दूध की शुद्धता मापने वाला यंत्र है। तो दूध की शुद्धता मापते हैं लैक्टोमीटर से। दूध की शुद्धता किससे मापते हैं? तो लैक्टोमीटर से। छियासठवें नंबर प्रश्न की बात करें दोस्तों, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया के रूप में बाजार में लाए जा रहे प्रति अम्ल का मुख्य तत्व क्या है? तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया के बारे में जो तत्व है दोस्तों ये हो जाएगा M G O H whole two, M G O H whole two हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलते हैं सड़सठवें नंबर प्रश्न की ओर। सड़सठवां नंबर जो प्रश्न है, कृषि कार्य में प्रयोग लिए जाने किए जाने वाला प्रमुख रासायनिक उर्वरक यूरिया में नाइट्रोजन का प्रतिशत। तो यूरिया में जो नाइट्रोजन का प्रतिशत है 46%। यूरिया में नाइट्रोजन का प्रतिशत कितना है दोस्तों? तो 46% नाइट्रोजन है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अड़सठवां नंबर प्रश्न की बात करें, निम्नलिखित में से आंसू गैस का घटक कौन सा है? तो आंसू गैस का जो घटक है वह कौन हो जाएगा दोस्तों? क्लोरोपिक्रिन। क्लोरोपिक्रिन, क्लोरोपिक्रिन जो है, क्लोरोपिक्रिन जो है आंसू गैस का घटक है। चलते हैं उनहत्तरवें नंबर प्रश्न की ओर। उनहत्तरवां नंबर जो प्रश्न है, सूरमा के निर्माण में किस तत्व का प्रयोग किया जाता है? तो सूरमा के जो निर्माण में प्रयोग किया जाता है एंटमनी का प्रयोग किया जाता है। सूरमा के निर्माण में एंटमनी का प्रयोग किया जाता है। सत्तरवें नंबर प्रश्न की बात करें, निम्नलिखित ईंधनों में से कौन सा न्यूनतम वायु प्रदूषण है? तो न्यूनतम वायु प्रदूषण जो है दोस्तों यह हाइड्रोजन है। न्यूनतम वायु प्रदूषण कौन सा है? तो हाइड्रोजन ईंधन है। चलते हैं इकहत्तरवें नंबर प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो सही सुमेलित नहीं है ये प्रश्न पूछा जा रहा है। तो कॉपर सिनेबार का अयस्क है, ये गलत है। सिनेबार जो है पारा का अयस्क है। सिनेबार किसका अयस्क है? तो यह पारा का अयस्क है। एल्युमिनियम बॉक्साइट सही है, जिंक कैलोमाइट सही है, आयरन हेमाटाइट ये भी सही है। इसका जो आंसर हो जाएगा कॉपर हो जाएगा सिनेबार। सिनेबार जो है पारा का अयस्क है, ये भी हमें याद रखना है। बहत्तरवें नंबर प्रश्न की बात करें, मिट्टी के तेल में रखा जाने वाला तत्व कौन सा है? तो मिट्टी के तेल में रखा जाने वाला तत्व सोडियम है। सोडियम एक ऐसा धातु है जिसे आसानी से चाकू से काटा जा सकता है। सोडियम को मिट्टी के तेल में डुबोकर रखा जाता है क्योंकि खुले वायु में रखने पर इसमें आग पकड़ लेगा। तिहत्तरवें नंबर प्रश्न की बात करें, शरीर के किस भाग में पित्त रस का उत्पादन होता है? तो पित्त रस का जो उत्पादन होता है दोस्तों वह यकृत में होता है। पित्त रस का जो उत्पादन होता है यकृत में होता है और यह पित्ताशय में जमा होता है और यह पित्ताशय में जमा होता है। चलते हैं चौहत्तरवें नंबर प्रश्न की ओर। चौहत्तरवां नंबर जो प्रश्न है, मानव शरीर का एकमात्र अंग जो पुनः विकसित पुनः सृजित हो सकता है। तो पुनः विकसित पुनः सृजित होने वाला मानव का जो एकमात्र अंग है दोस्तों वह कौन हो जाएगा? जिगर। जिगर यानी कि यक, लीव, लीवर जो है दोस्तों, लीवर जो है मानव शरीर का एकमात्र अंग है जो पुनः विकसित पुनः सर्जित हो सकता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। बिहार सचिवालय के लिए किरण पब्लिकेशन का आज जो है फोर सेट कर रहे हैं, चौथा सेट कर रहे हैं दोस्त, दोस्तों। उसमें जीके और साइंस के टोटल 75 क्वेश्चन आते हैं और लास्ट प्रश्न ये है पचहत्तरवां नंबर प्रश्न, पेलेग्रा और स्कर्वी क्रमशः कौन सी विटामिनों की कमी से होता है? तो पेलेग्रा जो होता है विटामिन बी थ्री के कारण होता है और स्कर्वी विटामिन सी के कारण होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा। पेलेग्रा जो है विटामिन बी थ्री के कारण होता है और विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो स्कर्वी रोग होता है। तो आज जो हम लोगों ने देखा किरण पब्लिकेशन के लिए बिहार सचिवालय के लिए किरण पब्लिकेशन का सेट नंबर फोर देखा। आज आपको ये वीडियो कैसा लगा एक बार कमेंट करके ज़रूर अपना सुझाव दें। बिहार सचिवालय से संबंधित बहुत सारे प्रैक्टिस सेट आपको masterjiinfo चैनल पर अपलोड कर दिए गए हैं और इस क्लास का अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, वहां जाकर आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। आज का क्लास कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करके बताएं। आपके कमेंट का हमें बेसब्री से इंतजार रहेगा। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, तैयारी जारी रखिए क्योंकि एग्जाम नज़दीक ही है आपका। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।